Most welcome to Mukesh Mehta Anand academy channel पर आपका। हाँ जी, आज हम HSSC clerk result 5/2019 की बारे में बात करेंगे। हाँ जी, मुश्किल में भाग जाना आसान होता है, मुश्किल में भाग जाना आसान होता है, हर पहलू ज़िंदगी का इम्तिहान होता है। डरने वालों को कुछ नहीं मिलता ज़िंदगी में, डरने वालों को कुछ नहीं मिलता ज़िंदगी में, मेहनत करने वालों के कदमों में जहान होता है, मेहनत करने वालों के कदमों में जहान होता है। भाई मुश्किल में अब भागना नहीं है, अब हम पास पहुंच गए हैं बस, और आपकी ज़िंदगी बस कामयाब होने वाली है। डरने की कोई बात नहीं है, डरना नहीं है किसी ने। देखिए, मेहनत करोगे तो रिज़ल्ट जल्दी ही आपके कदमों में होगा। तो इसी बात के साथ हम बात करेंगे यहाँ clerk रिजल्ट के बारे में। साथियों, जैसे आप सबको मालूम है, HSSC जानबूझकर हमारे रिज़ल्ट में देरी करती जा रही है। चार कैंडिडेट के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ऑनलाइन या फिर इसी महीने हो सकते थे, पर नहीं, इनको तो 9 जून को करवाना है। अब हमारे सामने फिर वही बात आ गई है, या तो हम झुक जाएं या फिर HSSC को उसकी मनमानी करने दें, या फिर हम अपना रिज़ल्ट लेकर ही माने। तो भाई देखिए, हमने यहाँ डिसीजन लिया है। एक बार फिर हम आपको आपके सहयोग की आवश्यकता है और हम 28 मई सुबह 10 बजे Twitter पर नया हैशटैग चला रहे हैं और उसमें आपने 10 बजे बहुत सारे ट्वीट करने हैं अनगिनत। तो उसके लिए आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएंगे, उन whatsapp ग्रुप से या टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। और 28 मई सुबह 10 बजे सभी ने बहुत सारे ट्वीट करने हैं, और यदि नहीं मानती तो इसके बाद फिर हमने डिसीज़न लिया है कि 16 जून को सारे clerk जो है, जो भावी clerk हैं, वो पंचकुला जाएंगे। 16 जून इसलिए ताकि 9 जून के बाद HSSC को 7 दिन के लिए रिजल्ट दे सकती है वो। और मैं फिर यही कहता हूँ कि 28 मई को Twitter पर हर मेंबर सहयोग करे, कोई भी ऐसा ना हो जो ट्वीट ना करे। हज़ारों ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके घर की कंडीशन ज़्यादा अच्छी नहीं है, ऐसे में रिज़ल्ट उसके लिए बहुत ज़रूरी है। बहुत सारी समस्याएं हैं, यदि हम देखे जाएं तो बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होंगे जिनकी ओवरएज होने वाली होगी। हाँ, clerk के अंदर, HSSC के अंदर ऐसी ऐसी भर्तियां पड़ी हैं जो 2015 से होने वाली थी। 2015 में TGT इंग्लिश की एक भर्ती को ले लो, उस भर्ती के अंदर HSSC ने खुद कोर्ट में केस लगवाया है। उसने क्या किया, सारी एलिजिबिलिटी चेंज कर दी, जिसके कारण उस पर बहुत सारे केस लग गए। नहीं तो अब तक उसका रिजल्ट होता। अब उसका परिणाम ये हो चुका है कि उस भर्ती को कैंसिल करने की बात हुई जा रही है। तो ऐसा ही clerk में हो रहा है भाई। clerk के अंदर क्या किया जा रहा है, हर बार वैकेंसी कभी कम कर रही है, कभी बढ़ा रही है, पोस्ट कभी बढ़ा रही है, कभी कम। जब से एडवर्टाइजमेंट निकली है तब से ऐसा हो रहा है। और दूसरा रीज़न देखिए, कितने ही कैंडिडेट को इन्होंने बुला लिया, कभी कौन से कैंडिडेट बुला रही है, कभी कौन से, डेली का इनका डेली नोटिस है। इस तरह ये खुद ना फंस जाएं, तो इसलिए वही रिजल्ट निकलवाओ जल्दी करके सभी कैंडिडेट। एक कैंडिडेट जिसके आगे और भी एग्ज़ाम है उसके लिए तो रिजल्ट बहुत ज़रूरी है भाई, और इसके लिए HSSC clerk 5/2019 result बहुत ज़रूरी है। वो भाई ज़रूर 16 जून को पंचकुला चलें, 28 तारीख को अपना ये हैशटैग ट्रैक करवाएं और HSSC से निवेदन करें कि हमारा रिजल्ट की भी डेट निश्चित कर दे, कब देनी है। और 16 जून को चलने का फैसला किसी अकेले का नहीं है भाई। टेलीग्राम और व्हाट्सएप पे बहुत सारे मेंबर जुड़े हुए हैं और उन्होंने ये कहा है कि हम HSSC चेयरमैन से मिलकर आएंगे और या हो सका तो सीएम और अनिल विज से भी मिलेंगे भी। आपका सहयोग इतना ही ज़रूरी है कि 28 मई को सब जो है हैशटैग चलाएं और इसका इतना ट्वीट करना है कि 18,000 मेंबर तक ये बात पहुंच जाए। तो वहीं आपसे यही रिक्वेस्ट है भाई, इस वीडियो को लाइक कर लें और जितना हो सके सब शेयर कर दें, और वही ये वीडियो सब तक पहुंच जानी चाहिए, यहाँ तक कि प्रधानमंत्री तक पहुंच जानी चाहिए। प्रधानमंत्री थोड़ी सी बात कहते हैं देश हित के लिए तो सारा भारत उनके साथ हो जाता है। तो वही हम भी नौजवानों के भविष्य की बात कर रहे हैं, तो वही नौजवानों के भविष्य के लिए ज़रूरी है कि हम सब एक साथ मिलकर इसको बढ़ाएं और हमारी बात जो है पूरे प्रधानमंत्री तक पहुंच जाए कि हरियाणा की HSSC कमीशन जो है क्या कर रहा है, वहाँ की सरकार क्या कर रही है। तो इस वीडियो को फैला दो ताकि जो है भी 28 मई को बहुत सारे ट्वीट हो Twitter account पर। हाँ, तो मैं लास्ट में यही कहूँगा भाई, हमारी मंजिल की उड़ान अभी बाकी है, हमारे इरादों का इम्तिहान अभी बाकी है, अभी तो मापी है मुट्ठी भर ज़मीन और हमारे हौसलों की उड़ान अभी बाकी है, हमारे हौसलों की उड़ान अभी बाकी है। वही आप जो है जितना हो सके ट्वीट करें, ट्वीट से ही हम जो है, नहीं तो फिर हमने जो ठानी है 16 जून को जो है सभी इकट्ठे हो जाएं। हाँ जी, HSSC clerk result की एक मुहिम भाई, सबका साथ चाहिए हमें, सबका परिणाम आएगा। हाँ, और आपके कदमों में होगा रिजल्ट भाई।
हाँ जी, तो 28 मई 2020 10 बजे सुबह Tweeter Account पर सभी ने ट्वीट करना है, कोई भी कैंडिडेट ना भूलें। तो इस वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को Subscribe कर लें और अपडेट के लिए, और कमेंट करना भी ना भूलें। कोई और राय हो तो कमेंट में लिख कर बताइए भाई, आपकी बात को पहुंचाया जाएगा। और इस वीडियो को जहां तक हो सके सभी WhatsApp ग्रुप और अपनी फेसबुक आईडी सब जगह पर इसे शेयर कर दो ताकि सब तक ये मैसेज पहुंच जाए। Thanks.